हेलो एवरीवन, तो चलिए आज का क्लास स्टार्ट करते हैं। और आज का क्लास आपका Word Power Series का पार्ट नंबर थर्ड। हम लोग पिछले दोनों क्लास में देख चुके हैं कि इस पूरे सीरीज़ को हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं दो चीज़ों को फॉलो करते हुए। वो दो चीज़ें हैं, फर्स्ट है आपका Word Power Made Easy जो बुक है by Norman Lewis, Word Power Made Easy. Second है मेरे नोट्स। ठीक है, जैसे कि आप पिछले दोनों क्लास में भी देख चुके होंगे कि बहुत ऐसे सारे वर्ड्स हैं जो आपके Word Power Made Easy वाले बुक में नहीं दे रखे हैं। और आज के भी क्लास में आप देखोगे कि कई सारे ऐसे वर्ड्स आपको देखने को मिलेंगे जो इस बुक में आपको कहीं नज़र नहीं आने वाला, लेकिन वे सारे वर्ड्स जो हैं जो इस बुक में नहीं दे रखे वो भी आपके एग्ज़ाम्स में आ चुके हैं। और बहुत अच्छे तरीके को फॉलो करते हुए हम लोग देखेंगे, इसके Etymology को देखेंगे, यानी कैसे उसका ओरिजिन हुआ और उसमें कौन कौन से Root Words छुपे हुए हैं, वर्ड्स कैसे बने हैं, ये सारे चीज़ों को हम लोग देखने वाले हैं। और जहाँ ज़रूरत पड़े वहाँ मैं ट्रिक भी आपको बताते चलूँगा। अब चलिए स्टार्ट करते हैं आज के क्लास को। ये वाला ऐप आप लोग डाउनलोड कर सकते हो, नाम है इसका इंग्लिश टास्क एंड टेस्ट करके। यहाँ पर मैं सारा पीडीएफ दे देता हूँ। और अगर आपको प्रैक्टिस बैच ज्वाइन करने हैं, ये जो भी कुछ मैं पढ़ाता हूँ यहाँ पर उसको सिखाने का प्लस उसको याद करवाने की जिम्मेवारी जो है वो मेरी है। तो आप इस प्रैक्टिस बैच को ज्वाइन करने के लिए इस वाले व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करोगे, मैं आपको वहाँ पर ग्रुप ज्वाइन करा दूंगा। ठीक है, सिंपली आपको लिखना है कि सर प्रैक्टिस बैच ज्वाइन करना है। अब चलिए देखते हैं कि आज के क्लास में जो भी हम लोग लिए हैं Root Words, आखिर क्यों लिए हैं। इसलिए लिए हैं क्योंकि पिछले वीडियो में पिछले वीडियो में आप देखे हो कि एक रूट वर्ड आया था आपका एसर, एसर करके था और फिर एसर इस तरीके से था। ठीक है, जिसका मतलब होता है शार्प या फिर बीटर, ये मैं बता चुका हूँ। लेकिन सिमिलर साउंड करता हुआ एक और रूट वर्ड है जो है एक्रो। ये एकर पढ़ो एसर पढ़ो, समझ लो, इन दोनों को आप एकर या एसर दोनों पढ़ सकते हो, लेकिन सिमिलर साउंड करता हुआ और सिमिलर तरीके के इसमें लेटर हैं जो है एक एक्रो। क्योंकि आप इसे इसको कंफ्यूज ना कर जाओ एग्जाम में, इसलिए मैं एसर या फिर एकर के बाद में इस एक्रो वर्ड को लिया हूँ। अब एक्रो वर्ड का मतलब होता क्या है? एक्रो वर्ड का मतलब होता है हाईएस्ट या फिर एक्सट्रीम। अब इस एक्रो के साथ साथ मैं और भी रूट वर्ड लिया हूँ, जैसे कि यहाँ पर ऑल्ट देख रहे हो आप, ऑल्ट है, अल्टी है, ऑल्टो है, है ना। यहाँ पर एपिक है, अपेक्स है, यहाँ पर हिप्सो है, प्लस सम है। तो इन वर्ड्स को मैं क्यों लिया हूँ? क्योंकि पिछले वीडियो में एसर था या फिर एकर था, उससे आप कंफ्यूज ना कर जाओ एक्रो को, इसलिए एक्रो को लिया। फिर ये सारे वर्ड्स को क्यों लिए हैं? क्योंकि एक्रो का अर्थ होता है आपका हाईएस्ट और एक्सट्रीम। एक्रो का अर्थ होता है हाईएस्ट और एक्सट्रीम, लेकिन और कई सारे ऐसे Root Words हैं जिसका मीनिंग भी होता है आपका हाईएस्ट या एक्सट्रीम या फिर हाई या फिर हाइट। ठीक है, इसलिए मैं बाकी वर्ड्स को भी ले लिया हूँ ताकि आप किसी तरीके से भी कंफ्यूज ना करो एग्जाम में।
जैसे ऑल्टी, ऑल्टो और ऑल्ट, ये सारे इसका भी मीनिंग होता है हाइट, हाई या फिर हाईएस्ट या फिर एक्सट्रीम या फिर टॉप, टिप, टोटल, इस तरीके के इसके मीनिंग निकलते हैं। जैसे देख लो सबका सिमिलर मीनिंग है। यहाँ पर देखो हाईएस्ट का हाईएस्ट बोलो, टिप बोलो, टॉप बोलो, हाई बोलो, हाईएस्ट बोलो, एक्सट्रीम बोलो, टोटल बोलो, देख पा रहे हो? तो ये सारे इसके मीनिंग निकल के आएंगे। मतलब आज के जितने भी Root Words हैं सबका कहीं ना कहीं मीनिंग जो है वो एक दूसरे से लिंक करता हुआ आपको मिलेगा। जैसे हाईएस्ट है, टिप है, top, high, height, extreme, total, ये सारे इसके मीनिंग है। क्लियर? यहाँ पर है एपिक या फिर एपेक्स, इसका भी मीनिंग होता है आपका टिप होता है, अपेक्स होता है। अपेक्स आपका एक रूट वर्ड भी है, अपेक्स आपका एक वर्ड भी है। समिट, समिट का मतलब भी होता है किसी भी ऑर्गन का टॉप पॉइंट है ना, या फिर किसी भी जगह का टॉप मोस्ट पार्ट जो होता है उसको समिट कहते हैं। सब कुछ देखने वाले हैं। हिप्सो है आपका, इसका भी मतलब हाइट होता है। सम का मतलब भी हाइट होता है, सबको देखने वाले हैं। तो ये सारे वर्ड्स को हम लोग आज डील करने वाले हैं। यहाँ पर एक्रो से बना है acronym, acrobat, acrophobia, acropolis. Alt है, ऑल्टी है, ऑल्टो है, इसका भी मीनिंग हाइट या फिर हाई होता है। अब इससे रिलेटेड वर्ड्स हैं ऑल्टार, ऑल्टीट्यूड, एग्जॉल्ट, एग्जॉल्टेशन, यहाँ पर एल्टा एजिमुथ। ये वर्ड आपसे नहीं पूछा जाएगा इन जनरल, ठीक है। वैसे आप इसका मीनिंग गेस कर सकते हो, कमेंट में मुझे बता सकते हो। यहाँ पर है ऑल्टीग्राफ, ऑल्टीमीटर, ऑल्टीग्राफ, ये सेम आ गया ना दो बार। ऑल्टीमेट्री, ऑल्टोक्यूमुलस, ऑल्टोस्ट्रेटस, ये सारे वर्ड्स को देखने वाले हैं। एपिक या एपेक्स से आपका तीन वर्ड है यहाँ पर। एपेक्स खुद है, एक रूट वर्ड भी है और खुद में एक अपना अपने आप में एक वर्ड है। एपिकल है, एपिकुलेट है। फिर है हिप्सो, हिप्सो का मतलब भी हाइट होता है। हिप्सोग्राफी, हिप्सोमीटर, हिप्सोमेट्री। सम है, सम का मतलब क्या होता है देखो, सम का मतलब आप लोग योगफल जानते हो है ना, कि इसका सम कर दो, मतलब बहुत सारे यहाँ पर नंबर दे रखे हैं, इसको आपको योग करना है, योग करना है यानी कि इसको जोड़ना है, तो सम का मतलब जोड़ना भी होता है। तो सम का अर्थ आखिर टॉप मोस्ट क्यों होता है, इसका मीनिंग हाइट क्यों होता है, इसका मतलब हाईएस्ट क्यों होता है, इस सेंस में होता है क्योंकि टोटल का भी मीनिंग कहीं ना कहीं हाईएस्ट होता है। आप बहुत सारे नंबर्स को अगर ऐड करते हो, जोड़ते हो, सम करते हो, तो उसका मतलब टोटल करते हो, तो टोटल का मतलब क्या हुआ, किसी भी नंबर्स के जोड़ने के बाद जो हाईएस्ट आपको नंबर मिलता है वही तो होता है। तो सम का मीनिंग भी कहीं ना कहीं हाईएस्ट होता है। और इसका ओरिजिन इस तरीके से हुआ है कि रोमन काउंटिंग में पहले क्या किया जाता था कि किसी भी नंबर को ऐड किया जाता था, टोटल किया जाता था, तो उस कॉलम के ऊपर में लिखा जाता था। देखो जैसे ये नंबर है आपका, ये भी नंबर है, ये भी नंबर है। हम लोग आज के टाइम में क्या करते हैं, इसको जोड़ करके, ये सारे चीज़ों को जोड़ करके हम लोग बॉटम में लिखते हैं। लेकिन रोमन काउंटिंग में पहले ऊपर लिखा जाता था, मतलब इन तो तीनों को जोड़ करके ऊपर लिखा जाता था और ऐसा समझा जाता था कि टोटल करने के बाद एक हाईएस्ट नंबर मिलता है मुझे, तो क्यों ना हम हाईएस्ट पॉइंट पे लिखें। तो इस तरीके से इसका ओरिजिन हुआ है। भले ही हम लोग इसको क्या कर रहे हैं, अभी के टाइम में बॉटम में लिखते हैं। लेकिन रोमन काउंटिंग में पहले टोटल को हाईएस्ट पॉइंट पे लिखा जाता था, किसी भी कॉलम के टॉप में लिखा जाता था। तो सम का मतलब भी टॉप होता है और इसी वर्ड से निकल करके आपका बना है समिट। समिट का मतलब ही होता है, जैसे यहाँ पर सम एक वर्ड आ गया तो समिट का मतलब ही होता है टॉप मोस्ट पार्ट। ठीक है, देखेंगे सबके मीनिंग यहाँ पर। अब आगे बढ़ते हैं, लेक्चर स्टार्ट करते हैं, है ना। फर्स्ट वर्ड क्या है आपका, देखो फर्स्ट वर्ड है एक्रोनिम। अभी तक 59 वर्ड्स देख चुके हैं। एक्रोनिम का मतलब समझते हैं होता क्या है। एक्रोनिम दो वर्ड से बना है, एक तो एक्रोस। अच्छा देखो ये जो एक्रोस है ना, ये रियल रूट वर्ड है, लेकिन मैं इस एक्रोस को ना लिख करके सिंपली एक्रो लिख रहा हूँ, क्योंकि इस एक्रोस का मॉडिफाई फॉर्म है जो वर्ड में इस्तेमाल हो रहा है वो एक्रो है। तो इस एक्रो को ध्यान में रखना। तो ये एक्रोस से बना है और नीम से बना है। एक्रो का मतलब होता है हाईएस्ट या फिर हाई, है ना, या फिर एक्सट्रीम बोल सकते हो। और नीम का मतलब होता है नेम, नेम यानी कि नाम या फिर वर्ड। तो नीम का दो मीनिंग होता है, ध्यान रखना, नेम या फिर वर्ड। तो ऐसा वर्ड जो बहुत सारे वर्ड्स के एक्सट्रीम लेटर को मिला करके लिखा जाता है उसको एक्रोनीम कहते हैं। समझ में आई बात? यहाँ पर एक्रोनीम किससे बना है? एक तो एक्रो से बना है, दूसरा नीम से बना है। एक्रो का मतलब होता है एक्सट्रीम पॉइंट, है ना, और नीम का मतलब होता है नेम या फिर वर्ड। मतलब ऐसा वर्ड जो बहुत सारे वर्ड्स के एक्सट्रीम पॉइंट पर जो लेटर है उसको मिला करके बनाया जाता है, तब उसको कहते हैं एक्रोनिम। इसका हिंदी का मीनिंग होता है संक्षिप्त रूप या फिर संक्षिप्त नाम। यहाँ पर देखो इस तरीके से एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में कि a short word that is made from the first letters of a group of words. बहुत सारे ग्रुप ऑफ वर्ड्स हैं यहाँ पर देख रहे हो। अब इसके फर्स्ट, फर्स्ट लेटर को देखो, पी है, आई है, यहाँ पर एन है, तीनों से मिला करके हम क्या बना रहे हैं, पिन। तो पिन का फुल फॉर्म क्या होता है, पर्सनल आइडेंटिफिकेशन नंबर। तो यहाँ तक क्लियर है कि बहुत सारे वर्ड्स के फर्स्ट लेटर से मिले हुए जो एक शॉर्ट नेम प्राप्त होता है उसको हम लोग एक्रोनिम कहते हैं, जैसे यहाँ पर पिन है। इसी तरीके से राडार है, जिसका फुल फॉर्म होता है रेडियो डिटेक्शन एंड रेंजिंग। यहाँ पर से लिया है आर ए, यहाँ से लिया है डी, यहाँ से लिया है ए, यहाँ से लिया है आर, और इस तरीके से राडार बनाया है। तो एक्रोनिम का मतलब क्या हो गया, a short word that is made from the first letters of a group of words. यहाँ पर ग्रुप ऑफ वर्ड्स हैं, सबके फर्स्ट लेटर को मिला करके हम लोग जिस भी वर्ड को प्राप्त करते हैं उसको संक्षिप्त नाम कहते हैं, संक्षिप्त रूप कहते हैं, संक्षिप्त वर्ड कहते हैं, जिसका इंग्लिश में होता है एक्रोनिम। कैसे आया एक्रोनिम, क्यों इसका ऐसा मीनिंग है, ये मैं आपको बता दिया। अब आगे बढ़ते हैं, इसी तरीके से है एक्रोबैट। अब देखो यहाँ पर दो वर्ड से बना है ये, एक है एक्रो, दूसरा है बैट। बैट का मीनिंग होता है, एक लैटिन वर्ड है और ये किसी और भी, इसका जो रूट वर्ड है ये कुछ और होता है जिसका मॉडिफाई फॉर्म है बैट। ठीक है, तो मैं रियल रूट वर्ड को यहाँ नहीं बता रहा क्योंकि वो कंफ्यूजिंग है। तो यहाँ ध्यान रखना कि बैट का मतलब होता है टू वॉक। क्या होता है? टू वॉक, यानी कि चलना, है ना। और टू वॉक का बहुत सारा और भी रूट वर्ड होता है, जैसे एम्बुलस होता है, तो उसके ऊपर हम लोग बाद में चर्चा करेंगे, जैसे जैसे वर्ड्स आएंगे वैसे वैसे। तो यहाँ पर है एक्रो, एक्रो का मतलब होता है हाइट और बैट का मतलब होता है टू वॉक, मतलब हाइट पर वॉक करना ये कहलाता है एक्रोबैट। मतलब ऐसे व्यक्ति को एक्रोबैट कहते हैं जैसे आप लोग देखे होंगे कभी ना कभी सर्कस में रस्सी पर लोग खेल दिखाते हैं, मतलब रस्सी बहुत ऊंचाई पर बंधी होती है और उसके ऊपर क्या करते हैं जो सर्कस में लोग होते हैं उस रस्सी के ऊपर चल रहे होते हैं बहुत हाइट पर, एकदम नहीं डरते हैं, एकदम जिसको कहते हो आश्चर्य रूप से वो क्या करते हैं वहाँ पर वॉक कर रहे होते हैं रस्सी पर और बैलेंस कर रहे होते हैं। मतलब एक आम आदमी नहीं कर सकता बिना प्रैक्टिस का, है ना। तो इसी तरीके से एक्रोबैट वर्ड आया है कि हाइट पर वॉक करना ये कहलाता है एक्रोबैट। तो इसका ओरिजिन कैसे हुआ ये तो आप समझ गए, और इसका मीनिंग क्या हुआ कि रस्सी पर खेल दिखाने वाला व्यक्ति, या फिर कोई ज़रूरी नहीं कि रस्सी पर खेल दिखाने वाला, हाइट पर अगर कोई वॉक कर रहा है तो इससे क्या पता चलता है, इससे पता चलता है कि वो व्यक्ति अपने जान की जोखिम लगा करके वो अपना कर्तव्य दिखा रहा है, है ना, अपने प्रैक्टिस का कमाल दिखा रहा है वहाँ पर। तो इसी तरीके से कोई भी कर्तव्य दिखाने वाला व्यक्ति जो अपने शरीर को मोड़ करके या फिर जोखिम में अपने जान को डाल करके अगर कोई कर्तव्य दिखा रहा है तो वैसे व्यक्ति को भी एक्रोबैट कहेंगे। ज़रूरी नहीं है कि आपके रस्सी पर खेल दिखाने वाले व्यक्ति को ही एक्रोबैट कहेंगे। समझ में आई बात? तो वैसे सारे व्यक्ति जो किसी भी तरीके के कर्तव्य दिखाते हों, अपने शरीर को, अपने जान को जोखिम में डाल करके या फिर रस्सी पर पूरे हाइट पर क्या करना, वॉक करना, तो ऐसे व्यक्तियों को कहा जाता है एक्रोबैट, खास करके सर्कस में। एग्जाम में कैसे पूछा जाएगा देखो, यहाँ पर पूछा जाएगा a person who performs difficult movements of the body specially in a circle circus. किसी भी सर्कस में ऐसे व्यक्ति जो कैसा परफॉर्म कर रहा है, बहुत ही डिफिकल्ट मूवमेंट्स को, अपने बॉडी के मूवमेंट्स को दिखा रहा है, करतब दिखा रहा है, तो वैसे व्यक्तियों को एक्रोबैट कहते हैं। ये एक्रोबैट कैसे आया ये बात आपको समझ में आ गई होगी। जैसे देख लो यहाँ पर पिक्चर में क्या दे रखा है, हाइट पर है ना, काफ़ी हाइट पर इन लोग क्या किए हैं, रस्सी यहाँ पर बांधे हैं और रस्सी पर वॉक कर रहे हैं। देखो इनके बॉडी के मूवमेंट को देखो किस तरीके से ये कर रही है यहाँ पर, है ना, और रस्सी पर वॉक कर रहे हैं, तो ऐसे लोग को एक्रोबैट कहा जाता है। ये ये जो वर्ड है ये एग्जाम में आपका आ चुका है, इसमें से मोस्टली वर्ड आपको देखने को मिल जाएंगे प्रीवियस ईयर के पेपर में। नेक्स्ट आपका एक्रोफोबिया, ये दो वर्ड से बना है, एक तो एक्रो, एक्रो का मतलब होता है हाइट, और दूसरा होता है फोबिया, फोबिया का मतलब होता है डर, है ना, फियर। तो दो वर्ड से बना है एक्रोफोबिया, मतलब ऊंचाई से डर को कहते हैं एक्रोफोबिया। जैसे आप लोग कभी राम झूला पर झूले हो गए हैं ना, आ, बहुत ऊंचाई पर वो झुलाया जाता है झूले को, तो बहुत लोग क्या करते हैं, चिल्लाने लगते हैं, बहुत ज़्यादा डर हो जाता है, मतलब मरने की हालत हो जाती है ऐसे लोगों की जिनको एक्रोफोबिया होता है। तो ऊंचाई से डर को कहा जाता है एक्रोफोबिया, ऊंचाई से डर, fear of height is called acrophobia. ये भी वर्ड आपके एग्जाम में आ चुका है।
नेक्स्ट आपका एक्रोपोलिस, ये भी दो वर्ड से बना है, एक्रो प्लस पॉलिस से। एक्रो का मतलब हाइट होता है, ये आप समझ गए। पॉलिस का मतलब होता है सिटी, शहर, है ना। तो यहाँ पर देखो समझो, यहाँ पर अ सिटाइडल, सिटाइडल वर्ड कहाँ पर आप लोग को मिलता होगा, जब आप लोग हिस्ट्री पढ़ रहे होगे, हड़प्पा सभ्यता, है ना, जो आपका आ, क्या होता है इंडस वैली सिविलाइजेशन जो है एक चैप्टर, उसमें सिटाइडल वर्ड आपको देखने को मिला होगा। तो इसका मतलब होता है क्या है कि मान लिया जाए कोई शहर है, तो शहर में निचले जो निचला पार्ट है वहाँ पर आम पब्लिक रहती है, और इसका जो टॉप मोस्ट पार्ट होता है वहाँ पर राजा राजवाड़े लोग अपना घर बना करके रह रहे होते हैं। समझ रहे हो बात को? तो जो हाईएस्ट पार्ट होता है किसी भी नगर का, किसी भी शहर का, जो शहर इंडिकेट कर रहा है यहाँ पर पॉलिस, तो इसी को कहते हैं सिटाइडल या फिर एक्रोपोलिस। अब समझना, फोर्टिफाइड का मतलब होता है सुरक्षित, तो अ सिटाइडल और fortified part of an ancient Greek city, है ना। तो ये भी आपसे पूछ सकता है, सिर्फ इतना ही पूछ सकता है कि इसको क्या कहते हैं इंग्लिश में वन वर्ड में, तो इसको कहते हैं एक्रोपोलिस। हाइट समझ गए, सिटाइडल समझ गए, सिटाइडल मतलब हाइट पर होना किसी शहर का, तो ये एक्रो कहलाता है। पॉलिस का मतलब शहर होता है। किसी भी हाइट पर कोई शहर बसा होता है, नगर बसा होता है, या फिर किसी भी शहर का जो ऊंच सबसे ऊंचा वाला भाग होता है, है ना, या फिर किसी दुर्ग का, दुर्ग मतलब समझते हो किला, है ना, तो वो जो किले बनाए होते हैं काफ़ी ऊंचाई पर, उसको कहते हैं एक्रोपोलिस। यहाँ तक बिल्कुल क्लियर है। इतना पार्ट भी पूछा जा सकता है, या फिर आपसे पूछा जा सकता है कि typically one built on a hill, मतलब इसी के बारे में आपको बता रहा है कि अगर हिल पर कोई टॉप वाला जो पार्ट होता है जहाँ पर कोई बिल्डिंग बनी होती है, तो वैसे पार्ट को, वैसे दुर्ग को, वैसे फोर्ट को कहा जाता है एक्रोपोलिस। दो तीन तरीके से इसको समझ सकते हो कि किसी हिल पर बना हुआ जो टॉप मोस्ट घर होता है, किला होता है, दुर्ग होता है, फोर्ट होता है, उसको कहते हैं एक्रोपोलिस। या फिर किसी शहर का ऊंचला भाग, जो ऊंचा भाग होता है, सबसे ऊंचाई पर वाला जो भाग होता है, उसको कहते हैं एक्रोपोलिस। तो क्लियर है कि ये वर्ड कैसे आया है, एक्रो से प्लस पॉलिस से, ये भी आपका क्लियर है। जैसे देख लो, यहाँ पर एक बहुत बड़ा शहर है, तो नीचे वाले पार्ट में कोई आम पब्लिक रहती है, और यहाँ पर जो उस शहर के जो सबसे बड़े लोग होते हैं वहाँ पर बना करके रह रहे हैं। तो इस शहर के, इस पूरे शहर के जो ऊंचला वा, ऊंचा वाला जो पार्ट है, है ना, उसको क्या कहते हैं, उसको कहते हैं एक्रोपोलिस। समझ गए यहाँ तक? एक्रो का मतलब हाइट और पॉलिस का मतलब शहर, मतलब किसी भी शहर का ऊंचा वाला पार्ट जो होता है उसको कहा जाता है एक्रोपोलिस। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर है ऑल्टार। अब समझो, ऑल्ट का मतलब भी होता है हाईएस्ट या फिर हाइट या फिर हाई, है ना। अब ये वर्ड बना कैसे है, एक तो आपका लैटिन वर्ड से बना है ऑल्टेरियम, पहली बात तो ऑल्टर में ही आ गया आपका, ऑल्टेरियम में ही आपका ऑल्टर आ गया।
जिसका मीनिंग होता है हाई। और दूसरा वर्ड एडोलेर, एडोलेर वर्ड से बना है, ये भी लैटिन वर्ड है, जिसका मतलब होता है सेक्रीफाइस करना या फिर रिचुअली बर्न करना किसी चीज़ को। सेक्रीफाइस मतलब समझते हो, जैसे बलि देना भी इसका मतलब होता है। सेक्रीफाइस का मतलब क्या होता है, जैसे आप लोग हवन करते हो, यज्ञ करते हो, तो वहाँ पर क्या करते हो, कुछ चीज़ों को बर्न करते हो, है ना, मतलब अपनी बुराइयों को वहाँ पर त्याग देते हो। तो इस तरीके का जो चीज़ होता है उसको भी कहते हैं एडोलेर। तो ये दोनों वर्ड से बना है, ऐसा मानना है विद्वानों का कि ये ऑल्टेरियम से भी बना है और, और एडोलेर से भी बना है, जिसका मतलब होता है ऑल्टार। ठीक है, अब ऑल्टार का कैसे पूछा जाएगा आपके एग्जाम में, इस तरीके से पूछा जाएगा। A high table that is the centre of your religious ceremony, ये कहलाता है आपका ऑल्टार। मतलब क्या हुआ कि एक ऊंचा टेबल जो किसी भी धार्मिक समारोह का केंद्र होता है उसको कहते हैं ऑल्टार। प्योर हिंदी में एक वर्ड में कहा जाए तो वेदी या फिर वेदिका। मतलब क्या हुआ, देखो मान लिया जाए कोई एक हॉल है, हॉल में प्रे करते हैं लोग, ठीक है, और वहाँ पर आ, कोई ईश्वर का, कोई भगवान का वहाँ पर मूर्ति है, फोटो है, उनके सामने हम क्या करते हैं, फूल को चढ़ाते हैं, फूल चढ़ाते हैं, बेलपत्र चढ़ाते हैं या फिर जो भी प्रसाद चढ़ाते हैं, तो वो कोई एक टेबल पर चढ़ाते हैं जो किसी ऊंचे पार्ट में रखा होता है, तो उस ऊंचे वाले पार्ट को ही कहा जाता है ऑल्टार। और यहाँ पर ऑल्ट छुपा हुआ है, ऑल्ट मतलब हाई होता है, तो इस तरीके से भी इसका मीनिंग आप अनुमान लगा सकते हो। जैसे यहाँ पर फोटो में देख लो, एक यहाँ पर चर्च है और चर्च में एक यहाँ पर इस तरीके से एक जो हाईएस्ट पार्ट है जहाँ पर हम लोग सेक्रीफाइस करते हैं या फिर कुछ चढ़ाते हैं इस टेबल पे, तो इसको ही कहा जाता है क्या, ऑल्टार कहा जाता है। क्लियर, तो ईश्वर के नज़दीक है, सामने है, तो ऑल्टार का मीनिंग आप ध्यान में रखोगे। पूछा गया वर्ड है ये भी। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर है ऑल्टीट्यूड। अब समझो यहाँ पर ऑल्टीट्यूड ये दो वर्ड से बना है, एक ऑल्टी, ऑल्ट, ऑल्टी या फिर ऑल्टो, है ना। तो ऑल्टी का मतलब होता है हाईएस्ट या फिर हाइट, और ट्यूड जो होता है ये एक सफिक्स होता है। सफिक्स जो कि किसी भी वर्ड के लास्ट में लगता है उसको सफिक्स कहा जाता है, और पहले लगता है उसको क्या कहते हैं, प्रीफिक्स कहते हैं। तो ये आपका सफिक्स है। और ऑल्टी क्या है, इसका मेन रूट है, ये प्रीफिक्स नहीं है। प्रीफिक्स, सफिक्स और मेन रूट में फ़र्क होता है। मेन रूट कहने का मतलब है कि उस वर्ड का जो सेंटर, सेंट्रल मीनिंग होता है, कोर मीनिंग होता है, उस वर्ड को कहते हैं आप Root Words, है ना। और जो सफिक्स होता है, प्रीफिक्स होता है, वो किसी भी शब्द के आगे पीछे लग करके उसका मीनिंग को चेंज कर देता है। तो यहाँ पर ट्यूड आपका है सफिक्स, और जो क्या इंडिकेट कर रहा होता है कि ये वर्ड जो है एक नाउन है, तो नाउन सफिक्स होता है ट्यूड। जैसे इसका एग्जांपल और भी ले सकते हैं, जैसे कहते हैं एटीट्यूड, तो ये एक नाउन को इंडिकेट कर रहा है। जैसे मल्टीट्यूड, ये भी नाउन को इंडिकेट कर रहा है। चाहे तो आप कह सकते हो प्लेटीट्यूड एक वर्ड आता है, तो इसको भी आप नाउन को समझ पाओगे, है ना। तो जहाँ भी ट्यूड देखोगे आप समझ जाओगे कि ये नाउन को इंडिकेट कर रहा है। ऑल्टीट्यूड बना है दो वर्ड से, ऑल्टी से ट्यूड से। एक तो एक नाउन है, कैसे पता चला? क्योंकि लास्ट में ट्यूड है। ऑल्टी हाइट को शो कर रहा होता है। तो यहाँ पर देखो इसका क्या मीनिंग है। इसका मीनिंग होता है ऑल्टीट्यूड का मतलब the height of something above sea level, ठीक है। तो सी लेवल के ऊपर जो भी चीज़ को मेजर किया जाता है हाइट के फॉर्म में, उसको अल्टीट्यूड कहते हैं। खास करके ज्योग्राफी में आप लोग पढ़ रहे होगे इस वर्ड को, अल्टीट्यूड को। क्लियर। तो समुद्र तल से ऊंचाई को क्या कहते हैं? अल्टीट्यूड कहते हैं, या फिर ऊंचाई कहते हैं, अल्टीट्यूड। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर एग्जॉल्ट है। एग्जॉल्ट कैसे बना है? तो एग्जॉल्ट बना है दो वर्ड से, एक है आपका ऑल्ट और एक है आपका एक्स। तो एक्स का मतलब होता है आउट ऑफ, है ना, किसी चीज़ से बाहर, और फिर आउट ऑफ का मतलब होता है आना, किसी चीज़ से आना, है ना। तो हाइट से आना मतलब आउट ऑफ। तो इसका दो मीनिंग होता है, समझने की कोशिश करना यहाँ पर एग्जॉल्ट का मीनिंग क्या होता है। <clears throat> एक इसका मतलब होता है कि to make somebody rise to a higher rank और पोजीशन। जैसे कि मान लिया जाए आपका प्रमोशन हो जाता है आपके डिपार्टमेंट में, है ना, तो वहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं कि आपका एग्जॉल्ट हुआ है, है ना, आपको एग्जॉल्ट किया गया है, मतलब आपका प्रमोशन किया गया है। तो इससे क्या पता चला कि आपके हाइट को बढ़ाया गया है, आपके डिपार्टमेंट में आपका जो लेवल है उसको ऊंचा उठाया गया है। तो इस तरीके से आया, आया है ये वर्ड एग्जॉल्ट। तो एग्जॉल्ट का मतलब होता है कि किसी व्यक्ति के रैंक या पोजीशन को, किसी के पद को या फिर उसके स्तर को ऊंचा करना, उन्नत करना, ठीक है। तो एग्जॉल्ट का पहला मीनिंग है किसी के पद या स्तर में ऊंचा करना या फिर उसको उन्नत करना। क्लियर यहाँ तक? ये वाला आपसे पूछ सकता है। इसका सेंटेंस में देख लो कैसे इस्तेमाल होता है। He was exalted to the post of of a S P. S P N है, एस पी के पहले एन आएगा, है ना, क्योंकि इसका साउंड ए से है। तो he was exalted to the post of an S P from D S P. D S P था तो अब उसे एस पी बना दिया गया। क्लियर। तो किसी के रैंक को या फिर पोजीशन को हायर हायर करना, उसको क्या कहते हैं? एग्जॉल्ट कहते हैं। पहला मीनिंग। दूसरा मीनिंग है किसी को ग्लोरीफाई करना, है ना, किसी व्यक्ति की प्रशंसा करना, ये कहलाता है आपका एग्जॉल्ट। अब ये प्रशंसा करने के सेंस में कैसे आया, समझने की कोशिश करना। इसका भी जो मीनिंग है इस तरीके से आया है आउट ऑफ हाइट के सेंस में। मतलब किसी के व्यक्ति, किसी व्यक्ति की प्रशंसा आप कब करते हो? आप तब करते हो जब उसके, उसके जीवन में कुछ ऐसा हो रहा होता है जो काफ़ी हाईएस्ट लेवल का चीज़ हो रहा होता है, तब आप उसकी प्रशंसा कर रहे होते हो। समझ रहे हो बात को? तो कहीं ना कहीं एग्जॉल्ट का मीनिंग इसलिए ग्लोरीफाई आया, प्रेज करना आया, क्योंकि आप किसी की प्रेज या फिर किसी की प्रशंसा आप तब करते हो जब वो व्यक्ति अपने जीवन में कुछ ऊंचा स्तर का चीज़ कर रहा होता है, है ना, इसलिए इसका मीनिंग आया टू प्रेज समबडी या फिर समथिंग अ लॉट, मतलब बहुत ज़्यादा प्रशंसा करना एग्जॉल्ट कहलाता है। क्लियर यहाँ तक? इसका सिनोनिम ऐसे भी है, देख लो एग्जॉल्ट का टू प्रेज, एक्सटॉल भी होता है, ध्यान रखना, एक्सटॉल और एग्जॉल्ट दोनों को ध्यान रखना। लाउड भी होता है, लाउड का मतलब भी होता है प्रशंसा करना, ग्लोरीफाई का मतलब भी होता है किसी की प्रशंसा करना। क्लियर? अब यहाँ पर ध्यान देना, अच्छा इसका मैं सेंटेंस पहले बता दूं कि किस तरीके से इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पर है we should not forget to exalt others achievement, कि दूसरे के अचीवमेंट में हमें उसको एग्जॉल्ट करना नहीं भूलना चाहिए, मतलब कि उसकी प्रशंसा करना नहीं भूलना चाहिए। क्लियर यहाँ तक? अब समझने की कोशिश करना, एग्जॉल्ट से एक वर्ड आता है कंफ्यूजिंग वाला, अगर ए के जगह पर यू रहे तो वो हो जाता है एग्जल्ट, ये है एग्जॉल्ट, और अगर ए के प्लेस पर यू है तो उसका हो जाता है एग्जल्ट, जो कि इसका ऑल्ट से कोई लेना देना नहीं है, ध्यान देना इस चीज़ को, ठीक है। तो यहाँ पर मैं मेंशन कर दिया हूँ कि do not confuse exalt with exult. Exalt का मतलब अभी बता दिया प्रेज करना, और एग्जल्ट का मतलब क्या हो गया, एग्जल्ट का मतलब होता है एंजॉय करना, रिजॉइस करना, है ना, मतलब बहुत ज़्यादा एंजॉय करना। अब दोनों वर्ड को मिला करके मैं एक सेंटेंस यहाँ पर लिख रखा हूँ, देखो, some people exult when others exalt their achievements, कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा एंजॉय करते हैं जब उसके अचीवमेंट को कोई प्रशंसा कर रहा होता है, है ना। एग्जॉल्ट का मतलब प्रशंसा करना और एग्जल्ट का मतलब क्या हो गया, एग्जल्ट का मतलब हो गया एंजॉय करना। तो कुछ लोग, सम पीपल एग्जल्ट करते हैं यानी कि रिजॉइस करते हैं, एंजॉय करते हैं, when others, जब जब दूसरे लोग क्या करते हैं उसके अचीवमेंट की प्रशंसा करते हैं, एग्जॉल्ट करते हैं। क्लियर यहाँ तक? तो तीन वर्ड को यहाँ पर ध्यान रखना, एग्जॉल्ट के दो मीनिंग, दो मीनिंग, पहला कि to make somebody rise to a higher rank और पोजीशन, मतलब उसकी प्रोन्नति करना, उसके पद या फिर स्तर को ऊंचा करना। दूसरा मीनिंग है किसी की प्रशंसा करना। किसी की प्रशंसा आप क्यों करते हो? क्योंकि वो पहले के अपेक्षा अब अपने जीवन में कुछ ऊंचाई का चीज़ कर रहा होता है, है ना, हाई, अपने हाईएस्ट लेवल का चीज़ कर रहा होता है, इसलिए उसकी हम प्रशंसा करते हैं। तो दोनों मीनिंग को ध्यान रखोगे। तीसरा, आपको एग्जॉल्ट को एग्जल्ट से कंफ्यूज नहीं होना है, इस चीज़ को भी मैं यहाँ पर मेंशन कर दिया हूँ, ठीक है। एग्जॉल्ट को एग्जल्ट से कंफ्यूज मत करना। एग्जल्ट का मतलब होता है आनंदित होना, एंजॉय करना। एग्जॉल्ट का मतलब होता है प्रेज करना, किसी की प्रशंसा करना, और एग्जल्ट का मतलब रिजॉइस करना। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर है एग्जॉल्टेशन। अब देख लो यहाँ पर एग्जॉल्ट से ही बना है, नाउन फॉर्म है इसका, टी आई ओ एन जहाँ भी है समझ जाओगे कि ये नाउन है। फिर आता है ऑल्टीग्राफ। ऑल्टीग्राफ का मतलब क्या होता है? ग्राफ का मतलब होता है टू राइट, टू राइट या फिर टू रिकॉर्ड, ठीक है, टू रिकॉर्ड, रिकॉर्ड करना। जैसे आप देखते हो कभी आप लोग देख रहे होगे उसको क्या कहते हैं, ई सी आर कहते हैं क्या, जो हार्ट को मेजर करने वाला जो एक कंप्यूटर पर आप लोग देखते हो, तो किस तरीके से ग्राफ में वो रिकॉर्ड कर रहा होता है, ऐसे ऐसे करके, है ना। तो इसी को कहते हैं जो ग्राफ कहते हैं। तो ग्राफ मतलब टू राइट होता है, फिर टू रिकॉर्ड होता है। तो ऑल्टीग्राफ का मतलब क्या होता है देख लो, ऑल्टी का मतलब समझ गया हाइट होता है, ग्राफ का मतलब टू राइट होता है, फिर टू रिकॉर्ड होता है। तो a device for that, a device for that records the altitude on a chart, किसी चार्ट पर जो रिकॉर्ड करता है ऑल्टीट्यूड को, ऑल्टीट्यूड मतलब अभी देखें हाइट को, है ना। तो किसी भी क्षेत्र के अलग अलग हाइट को अगर कोई ग्राफ में रिकॉर्ड किया गया है तो उसको ऑल्टीग्राफ कहते हैं, और ये ऑल्टीग्राफ आपका एक तरह का डिवाइस होता है। ऑल्टीमीटर भी आपका एक डिवाइस होता है, यहाँ पर ये रिकॉर्ड कर रहा होता है, फिर लिख रहा होता है। ऑल्टीमीटर का मतलब होता है मेजर कर रहा होता है, मीटर किससे आया है, मेट्रॉन से, जिसका मतलब होता है मेजर करना, और ऑल्टी का मतलब हाइट को मेजर करना। तो a device for measuring the altitude to which it is carried, यहाँ तक क्लियर है बिल्कुल कि हाइट को मेजर करने वाले डिवाइस को ऑल्टीमीटर कहते हैं, और हाइट के हाइट को रिकॉर्ड करने वाले डिवाइस को ऑल्टीग्राफ कहते हैं। यहाँ पर ऑल्टीमीटर है। फिर इसी के साइंस को क्या कहते हैं, ऑल्टीमेट्री कहते हैं, जिसे आप लोग ज्योमेट्री पढ़ते हो उसी तरीके से ऑल्टीमेट्री। तो मेट्री किसी को इंडिकेट इंडिकेट कर रहा होता है, किसी के किसी साइंस को इंडिकेट कर रहा होता है, ठीक है। तो हाइट के साइंस को क्या कहेंगे, सिंपल सी बात है ऑल्टीमेट्री। द साइंस और practice of measuring altitudes as with an altimeter, ये कहलाता है आपका ऑल्टीमेट्री। ये मेट्रॉन से बना है, जो जिसका मीनिंग होता है मेजर करना। क्लियर यहाँ तक। फिर है ऑल्टो क्यूमुलस। ऑल्टो का मतलब भी हाइट होता है और क्यूमुलस का मतलब होता है पाइलेशन, पाइल, पाइल का मतलब इकट्ठा होना, है ना, इकट्ठा होना। कहते हैं ना कि ये आ, आ, बहुत सारे सामान यहाँ पर पाइल किया हुआ है, मतलब कि इकट्ठा किया हुआ है। तो यहाँ पर किसी हाइट पर कोई चीज़ इकट्ठा किया हुआ है, तो आप आसमान में देखते हो बहुत बड़े बड़े गुच्छे आपको नज़र आते हैं, तो किस चीज़ के गुच्छे नज़र आते हैं, किस चीज़ का पाइलेशन आपको नज़र आता है, ऑल्टो पर, मतलब हाइट पर, किस चीज़ का, क्लाउड का, है ना। तो एक तरह का क्लाउड होता है जिसको कहते हैं ऑल्टो क्यूमुलस। तो ध्यान रखोगे ऑल्टो का मतलब हाइट और क्यूमुलस का मतलब पाइल, है ना, इकट्ठा मतलब गुच्छे के फॉर्म में होना, समूह के फॉर्म में होना, वो कहलाता है ऑल्टो क्यूमुलस, जिसका मतलब होता है एक तरह का क्लाउड। इसी तरीके से एक तरह का और भी क्लाउड होता है जिसको कहते हैं ऑल्टो स्ट्रेटस। ऑल्टो का मतलब हाइट होता है और स्ट्रेटस का मतलब होता है लेयर। ये वर्ड आप लोग पढ़ोगे जियोलॉजी में, जियोग्राफी में भी आप लोग स्टोन के बारे में पढ़ते हो, लिथोग्राफ के बारे में पढ़ते हो, है ना, जहाँ पर लिथोग्राफ का मतलब क्या होता है आपका स्टोन के बारे में अध्ययन करना, स्टडी करना, है ना, रॉक के बारे में। तो वहाँ पर स्ट्रेटम पढ़ोगे, जैसे कि आप लोग पढ़ते हो इग्नियस रॉक, है ना, मेटामॉर्फिक रॉक, फिर आप लोग एक तरह के और क्या पढ़ते हो, स्ट्रेटी स्ट्रेटिफाइड भी रॉक होता है एक तरह से। तो स्ट्रेटिफाइड में स्ट्रेटस वर्ड को देखोगे जिसका मतलब होता है लेयर। तो हाइट पर किसी चीज़ के लेयर को देख रहे हो मतलब आसमान में, तो उससे क्या पता चलता है कि आप किसी क्लाउड को देख रहे हो, है ना। तो कोई ज़रूरी नहीं कि गुच्छे के फॉर्म में हो, पाइल के फॉर्म में हो, वो लेयर के भी फॉर्म में हो सकता है। तो बादल जो होते हैं वो लेयर के फॉर्म में भी हो सकते हैं, पाइल के फॉर्म में भी हो सकते हैं। अगर वो पाइल के फॉर्म में है तो उसको कहेंगे ऑल्टो क्यूमुलस, मतलब एक तरह का क्लाउड है। अगर लेयर के फॉर्म में तो उसको बोलेंगे ऑल्टो स्ट्रेटस। यहाँ पर फोकस ये नहीं करना है, जरूरी नहीं कि ये दोनों वर्ड आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। ज़रूरी ये है कि आपको समझना है कि क्यूमुलस का मतलब पाइल होता है, स्ट्रेटस का मतलब लेयर होता है और ऑल्टो का मतलब आपका हाइट होता है। अगर ये सारे रूट वर्ड आपको ध्यान में है तो ये सारे रूट वर्ड के बेस्ड पर अगर कोई दूसरा वर्ड भी फॉर्म करके वहाँ पर दे रखा है तो आप आराम से अनुमान लगा सकते हो उसके मीनिंग को। क्लियर यहाँ तक? आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर अपेक्स, अपेक्स खुद आपका खुद भी एक रूट वर्ड है जिसका मतलब हाइट होता है या फिर टॉप मोस्ट पार्ट होता है। और ये एक ये वर्ड है, ये अपने आप में भी एक वर्ड है जिसका मतलब होता है the upper most point. Clear? तो इस रूट वर्ड का मीनिंग भी यही होता है, अपर मोस्ट पॉइंट, या फिर इसका ये पूरे वर्ड है अगर खुद में तो, तो भी इसका मतलब क्या निकलेगा, द अपर मोस्ट पॉइंट या फिर पार्ट। चलिए आगे बढ़ते हैं। एपिकल, ये एपिक से बना है। एपिक का मतलब भी होता है टॉप मोस्ट पार्ट या फिर किसी पॉइंट वाला पार्ट, है ना। पॉइंट मतलब समझ लो, मान लिया जाए आपका पेन है तो पेन का स्ट्रक्चर कैसे होता है, इस तरीके से होता है, है ना, उसका नीब ऐसे होता है। तो इस वाले पार्ट को क्या बोलेंगे, एपिक बोलेंगे, है ना। टॉप पार्ट बोलो, टिप पॉइंट पॉइंट बोलो, है ना। तो ये एपिकल इस तरीके से बना है। इसका मतलब एपिकल का मतलब क्या हुआ, ए एल जहाँ भी है समझ जाना कि ये एडजेक्टिव को इंडिकेट कर रहा है, है ना। अब समझो यहाँ पर क्या है, एपिक का मतलब टिप पॉइंट या फिर टॉप पॉइंट, तो situated at an apex. Apex का मतलब अभी देखें हम लोग, इसका मतलब होता है किसी extreme part, highest part, top part, है ना। तो वहाँ पर सिचुएटेड होना एपिकल कहलाता है। Related to the tip of the tongue, अब आपका टंग का जो अग्रभाग है, है ना, आपका टंग का जो अग्रभाग है इस वाले पार्ट, तो इसको भी एपिकल कहते हैं। क्यों कहते हैं एपिकल? क्योंकि एपिकल जो वर्ड बना है वो एपिक से बना है। एपिक का मतलब होता है अग्रभाग, बिल्कुल टिप वाला पार्ट या फिर टॉप वाला पॉइंट पार्ट, है ना। तो जीभ का ये अगला भाग है सबसे, तो इसलिए इसको एपिकल कहते हैं। तो ध्यान रखोगे एपिकल का मतलब होता है सिचुएटेड एट एन एपेक्स, मतलब ऊंचाई पर सिचुएटेड होना, या फिर related to the tip of the tongue. Clear यहाँ तक? फिर है एपिकुलेट। अब देखो जहाँ भी आपको वर्ड मिल जाएगा ए टी ई, ये वर्ब को इंडिकेट कर रहा होता है। किसको इंडिकेट कर रहा होता है? वर्ब को। जैसे कि पार्टिसिपेट कहते हैं, है ना, एक्यूमुलेट कहते हैं। तो एट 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 इस तरीके से वर्ड जितने आते हैं उसका मतलब होता है किसी एक्शन को शो कर रहा होता है, किसी वर्ब को शो कर रहा होता है। तो एपिकुलेट का क्या मतलब है? एपिक का मतलब होता है टिप पॉइंट, है ना। तो किसी टिप पॉइंट में किसी चीज़ का होना ये क्या कहलाता है? एपिकुलेट कहलाता है। जैसे कि यहाँ पर लिख रखा है एंडिंग एब्रप्टली, मतलब बहुत तेज़ी से यहाँ पर देख रहे हो एंड कर रहा है।
In a small distinct point, ये किसी स्मॉल डिस्टिंक्ट पॉइंट में ये एंडिंग इसका हो रहा है तब इसको कहते हैं एपिकुलेट। और इसका जो हम लोग करते हैं नाउन फॉर्म भी इसका अगर देखेंगे एग्जाम्पल के तौर पर, तो यहाँ पर आता है एन एपिकुलेट लीफ। कोई भी पत्ती है तो पत्ती को देख रहे हो, पत्ती को अगर देख रहे हो तो इस तरीके से यहाँ पर जा रहा है और एक पॉइंट पर, एक टिप पर, है ना, एब्रप्टली ये एंड कर रहा है, देख रहे हो इस तरीके से। तो ऐसे लीफ को कहते हैं एपिकुलेट लीफ। क्लियर यहाँ तक? जैसे कुछ पत्ते होते हैं जो कि इस तरीके से होते हैं, आगे बढ़ रहे होते हैं इस तरीके से, है ना, इस तरीके से। लेकिन अगर ये पॉइंट के फॉर्म में इस तरीके से एब्रप्टली एंड कर रहा है तब इसको कहते हैं एपिकुलेट लीफ। क्लियर? तो एपिकुलेट का मतलब समझ गए यहाँ पर। फिर अगला वर्ड है हिप्सोग्राफी। अब ग्राफी का मतलब भी बता दिया कि ये ग्राफिन वर्ड से आया जिसका मतलब होता है टू राइट या फिर टू रिकॉर्ड, और हिप्सो का मतलब भी मैं बता दिया कि इसका मतलब भी होता है हाइट। तो हिप्सो मतलब हाइट और ग्राफी मतलब टू रिकॉर्ड या फिर टू राइट। ठीक है, तो यहाँ पर है a branch of geography that deals with the measurement and mapping of the varying elevations. Elevation का मतलब होता है ऊंचाई, of the earth surface with reference to sea level. Sea level से ही, सी लेवल के रेफरेंस में ऊंचाई को अक्सर मेजर किया जाता है। जैसे आप अपने शहर के भी आ, नाम अगर सर्च करते हो विकीपीडिया पे तो देखना वहाँ पर हाइट को दिखा रहा होगा, है ना। तो उस हाइट को दिखा रहा होगा किसके लेवल में, सी लेवल में, है ना। मीन सी लेवल बोलते हैं उसको, एम एस एल लिखा होगा वहाँ पर कि एक हज़ार फीट जो है ये आपका ऊंचा है मीन सी लेवल से, एम एस एल से। तो किसी भी शहर के या फिर किसी भी जगह के, किसी भी क्षेत्र के, किसी भी रीजन के अगर ऊंचाई को मेजर किया जाता है तो वो सी लेवल के रेफरेंस में किया जाता है। इसके पीछे भी काफ़ी साइंस है, कॉन्सेप्ट है जो हम लोगों ने पढ़ा है इंजीनियरिंग के टाइम में। तो उतना आपको डिटेल नहीं जाना है, बस आपको ये समझना है यहाँ पर कि हिप्सोग्राफी का मतलब होता है, हिप्सो का मतलब हाइट होता है, ग्राफी का मतलब टू राइट होता है, है ना, या फिर टू रिकॉर्ड होता है। तो इस तरीके से इसको समझ जाओगे आप। फिर है हिप्सोमीटर। हिप्सोमीटर का दो मीनिंग होता है, ध्यान रखना। हिप्सो का मतलब होता है हाइट और मीटर का मतलब होता है मेजर करना। अब हिप्सो का मतलब हाइट बोल लो और फिर एक्सट्रीम बोल लो, तो कोई भी चीज़ बॉयल करता है तो बॉयलिंग से पहले उसका टेम्परेचर क्या होता है, बहुत कम होता है, है ना। और बॉयलिंग पॉइंट पर आ करके क्या होता है, जो टेम्परेचर होता है हाई होता है। तो हाई टेम्परेचर पर ही कोई चीज़ क्या होता है, बॉयल करता है, है ना। तो बॉइलिंग पॉइंट भी किसी ना किसी तरीके से हाईएस्ट पॉइंट के रेफरेंस में ही आया है। तो हिप्सोमीटर का मतलब होता है कि to measure the boiling point of liquids. किसी भी लिक्विड्स के बॉइलिंग पॉइंट को अगर मेजर किया जा रहा है तो उसको हिप्सोमीटर कहेंगे, जैसे थर्मामीटर होता है, ठीक है। तो थर्मामीटर बोलो, हिप्सोमीटर बोलो, बात बराबर है लिक्विड के सेंस में।
हिप्सोमीटर। दूसरा मीनिंग हिप्सोमीटर का क्या हो गया, इसके नाम में छुपा हुआ है कि, अ, बेसिकली ऐसा इंस्ट्रूमेंट होता है use to measure height and elevation. अब मीटर का मतलब होता है मेजर करना और हिप्सो का मतलब होता है हाइट, हाइट या फिर एलिवेशन, है ना, एलिवेशन का मतलब भी हाइट होता है। तो वैसा इंस्ट्रूमेंट जो हाइट या फिर एलिवेशन को मेजर करता है उसको बोलते हैं हिप्सोमीटर। और वैसे, अ, सब्जेक्ट को, वैसे साइंस को क्या कहेंगे फिर, हिप्सोमेट्री कहेंगे। तो hypsometry is the measurement of the elevation and depth of features of earth surface relative to mean sea level, है ना। मीन सी लेवल के ऊपर या फिर नीचे डेप्थ के मेजरमेंट को भी क्या कहेंगे, हिप्सोमीटर कहेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। सम का मतलब, सम का मतलब मैं स्टार्टिंग में ही बता दिया कि रोमन काउंटिंग में किसी भी चीज़ को ऐड जब किया जाता था तब, अ, क्या किया जाता था, मान लिया जाए ये सारे नंबर्स को जोड़ना है, ये सारे नंबर्स को जोड़ना है तो ऊपर में इसके योगफल को लिखा जाता था। हम लोग अभी के टाइम में ऐसे लिखते हैं, लेकिन ये रोमन वर्ड से बना है तो इसका मतलब होता था ऊपर में लिखना किसी भी योगफल को, है ना। तो ऊपर के सेंस में, हाइट के सेंस में ही ये सम आया है, टोटल के सेंस में। क्लियर यहाँ तक? तो इसका जो, अ, सिनोनिम है वो क्या क्या है, एग्रीगेट है। एग्रीगेट का मतलब टोटल, अ, होता है, है ना, टोटल अमाउंट भी होता है, टोटल भी होता है। तो सम का आप समझ गए मीनिंग। फिर इसी से आया समरी। समरी का मतलब क्या हो गया कि बहुत बड़ा पार्ट है, उसका क्या करते हैं हम लोग, संक्षिप्त रूप निक-, अ, अ, रूप निकालते हैं जिससे पूरे उसके, अ, टोटल का अंदाज़ा लग जाए, है ना। तो इसी तरीके से समरी भी आपका बना है। समरी का मतलब सारांश होता है। इसका सिनोनिम अब्रिजमेंट होता है। अब्रिज का मतलब भी होता है छोटा करना, है ना, तो अब्रिजमेंट हो गया आपका। फिर एब्स्ट्रैक्ट होता है। एब्स्ट्रैक्ट का मतलब पूरा भाव निकाल लेना, है ना, मतलब किसी बड़े पोर्शन के समरी आप देखते हो तो उसका मतलब क्या हुआ कि उस बड़े पोर्शन के हम भाव को देख रहे हैं, एब्स्ट्रैक्ट को देख रहे हैं, है ना। तो एब्स्ट्रैक्ट भी इसका सिनोनिम हो गया। डाइजेस्ट भी होता है, एपिटम भी होता है, इसको भी पढ़ेंगे हम लोग आगे Word Power Made Easy बुक में। सिनॉप्सिस भी होता है, इसका मतलब भी सारांश होता है, ठीक है। समेशन इसका क्या हो गया, नाउन फॉर्म हो गया सम का, देख लो टी आई ओ एन है जो नाउन को इंडिकेट कर रहा होता है। आगे आपका समिट, इसी वर्ड से बना है समिट, जिसका मतलब होता है शिखर या फिर ऊंचाई। सम का मतलब भी क्या होता है, हाइट होता है, टोटल होता है, हाईएस्ट होता है, एक्सट्रीम होता है, है ना। तो समिट इसी तरीके से बना है सम वर्ड से। इसके, अ, सिनोनिम आप लोग ध्यान में रखोगे क्योंकि काफ़ी बार पूछा गया है। एपेक्स हो गया खुद, क्लाइमैक्स हो गया, पीक हो गया, पिनेकल हो गया, जेनिथ हो गया। क्लियर यहाँ तक, जिसका मीनिंग होता है शिखर या फिर ऊंचाई। यहाँ पर आप लोग पूरे समझ गए, ठीक है। अब एक बार फिर से मैं वर्ड्स को रिमाइंड करा दूं आपको कि कितने सारे वर्ड्स को हम लोग देखे हैं। यहाँ पर एक्रो, एक्रो का मतलब होता है हाइट या फिर एक्सट्रीम। एक्रोनीम बना है, एक्रोबैट बना है, एक्रोफोबिया बना है, एक्रोपोलिस। एक्रोनीम का मतलब ऐसा वर्ड जो बहुत सारे वर्ड के इनिशियल लेटर से मिल करके बनाते हैं उसको एक्रोनीम कहते हैं, संक्षिप्त नाम, संक्षिप्त रूप। एक्रोबैट का मतलब हाइट पर वॉक करना। एक्रोफोबिया का मतलब फियर ऑफ हाइट। एक्रोपोलिस का मतलब किसी भी शहर का जो ऊंचा वाला भाग होता है उसको एक्रोपोलिस कहते हैं। फिर ऑल्ट या फिर ऑल्टी, ऑल्टो, इस सब का भी मीनिंग होता है हाइट या फिर हाई। अल्टार का मतलब आप समझ गए हो कि जहाँ पूजा अर्चना करके हम कुछ सेक्रीफाइस करते हैं, कुछ चढ़ाते हैं, उस हाईएस्ट पार्ट को क्या कहते हैं, उस हाईएस्ट टेबल को क्या कहते हैं, अल्टार कहते हैं। फिर ऑल्टीट्यूड का मतलब ऊंचाई होता है। एग्जॉल्ट का मतलब किसी की प्रशंसा करना होता है, फिर किसी के पद या फिर स्तर को, लेवल को राइज करना होता है, मतलब प्रोन्नत करना होता है, है ना, मतलब प्रमोशन करना होता है। एग्जॉल्टेशन का मतलब बता दिया। एग्जॉल्ट का क्या होता है, नाउन फॉर्म होता है। इसका मीनिंग आप लोग अनुमान लगा करके मुझे कमेंट में बता सकते हो। ऑल्टीग्राफ का मतलब क्या होता है, ऊंचाई को रिकॉर्ड करना। ऑल्टीमीटर का मतलब ऊंचाई को मेजर करना। ऑल्टीग्राफ का मतलब सेम, यहाँ पर ऑल्टीग्राफ दो बार आ गया। ऑल्टीमेट्री मतलब ऐसा साइंस जहाँ पर हाइट को मेजर किया जाता है। ऑल्टो क्यूमुलस, क्यूमुलस का मतलब पाइल होता है, हाइट पर किसी चीज़ के पाइल को देखते हैं। इसका मतलब है कि एक तरह का ये क्लाउड है, बादल है। ऑल्टो स्ट्रेटस का मतलब भी होता है, स्ट्रेटस का मतलब लेयर होता है और ऑल्टो का मतलब हाइट, तो हाइट पर किस चीज़ का लेयर देखते हैं, एक तरह के बादल को देखते हैं। फिर एपिक या फिर एपेक्स जो है, एपेक्स खुद में एक अपना अपने आप में वर्ड है जिसका मतलब भी होता है हाईएस्ट पार्ट, है ना, हाईएस्ट पॉइंट। एपिकल भी इसका मतलब आप जानते हो कि किसी चीज़ के अग्रभाग को कहते हैं एपिकल, मतलब कि जैसे टंग का अग्रभाग को कहते हैं एपिकल। एपिकुलेट का मतलब होता है कि किसी टिप पॉइंट की तरफ एब्रप्टली एंड करना, ये कहलाता है आपका एपिकुलेट। जैसे कि एक एग्जांपल बताया था एपिकुलेट लीफ, है ना। हिप्सो का मतलब भी हाइट होता है, सम का मतलब भी टोटल या फिर हाइट होता है। हिप्सो से बना है हिप्सोग्राफी, हिप्सोमीटर, हिप्सोमेट्री। सम से बना है एक सम खुद बना है, समरी बना है, समेशन बना है, समिट बना है, समा बना है। इसका भी मीनिंग मुझे आप कमेंट में बता सकते हो अनुमान लगा करके, ठीक है। तो ये सारे वर्ड हैं, अगर ये सारे वर्ड के कोई भी चार ऑप्शन आपको दिए रहेंगे तो मुझे उम्मीद है कि आप आसानी से टिक कर पाओगे सही आंसर पर, ठीक है। तो इसी तरीके से हम लोग क्या करेंगे, पूरे CompleteWordPowerSeries को पढ़ेंगे। तो चलिए आज भी बहुत कुछ सीखे, तो आज का क्लास हम लोग यहीं रैप अप करते हैं। Thank you very much.